YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
कर्नाटक में इस वक्त विधानसभा चुनाव की मतगणना जो है वो जारी हो गई है और बीजेपी सेंचुरी यानी कि 100 पर है और यहाँ पर अभी कांग्रेस जो है वो पीछे दिखाई दे रही है और दोनों के बीच कांटे की टक्कर चल रही है। इस वक्त कांग्रेस आपको बता दें कि पैंसठ सीटों पर है और बीजेपी बढ़त पर है, यानी कि 100 सीटें बीजेपी की यहाँ पर दिखाई दे रही हैं और जेडी जेडीएस तीस पर है और अदर्स यहाँ पर अभी जीरो है। आपको बता दें कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव की मतगणना जारी है और इस चुनावों के परिणाम आने के बाद ये तय हो जाएगा कि कर्नाटक में किसकी सरकार होगी और साथ के साथ ये भी साफ हो जाएगा कि 2019 के लोकसभा चुनावों में किसकी जीत हो सकती है। तकरीबन एक खाका तैयार हो जाएगा और ये एक एग्जाम्पल के रूप में हम ले सकते हैं कि आने वाले 2019 के लोकसभा चुनावों में इस पार्टी की जीत हो सकती है। आपको बता दें कि बीजेपी अब बढ़त पर है। शुरुआती तौर पर बीजेपी पीछे दिखाई दे रही थी, लेकिन अब बीजेपी फिर से बढ़त पर है। सिद्धारमैया आपको बता दें कि चामुंडेश्वरी से तकरीबन तेरह हजार वोट से पीछे हैं। तो यहां पर कर्नाटक विधानसभा चुनाव की मतगणना जारी हो गई है और कुछ ही देर बाद नतीजे आने वाले हैं और ये साफ हो जाएगा कि कर्नाटक में किसकी सरकार बनने वाली है। तो कर्नाटक विधानसभा चुनाव के नतीजे कुछ ही देर में आने वाले हैं और यहां पर आपको बता दें कि शुरुआती रुझान कुछ इस तरह से थे कि बीजेपी और कांग्रेस के बीच जो है कांटे की टक्कर चल रही थी। बीजेपी पहले पीछे दिखाई दे रही थी, लेकिन अब बीजेपी 100 सीटों पर है, बीजेपी सेंचुरी बनाते हुए आगे है। और यहां पर आपको यह बता दें कि अगर जेडीएस कांग्रेस के साथ अपना गठबंधन करती है तो यहां पर बहुमत के आसपास जो है ये अपना मत बना रहे हैं दोनों, और अगर वो अगर वो बीजेपी के साथ जाते तो तकरीबन से साफ तौर पर यह देखा जा सकता है फिर तो सरकार बननी तय ही है। तो यानी कि अब देखना ये होगा कि जेडीएस किसकी तरफ जाती है, किसके साथ गठबंधन करती है, या फिर सिर्फ बीजेपी बीजेपी को किसी के साथ की जरूरत नहीं है, बीजेपी अकेले ही सरकार बनाएगी। बीजेपी की हालांकि नंबर बता रहे हैं, बीजेपी 100 सीटों पर है, कांग्रेस पैंसठ पर है और जेडीएस 30 पर है। यहां पर आपको बता दें कि रुझानों में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी साबित हो रही है। और इसी के साथ कर्नाटक विधानसभा चुनावों के नतीजे आने में बस कुछ ही देर है।